Hey guys, welcome back to my channel. ये है Pabda fish. Pabda fish को मैंने घर ही में ही clean किया है, तो मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करूंगी कैसे Pabda fish को आप अपने घर पे clean कर सकते हैं बहुत ही इजीली। ये इस तरह से है देखने में, इसका नाम है Pabda fish. तो इसके लिए मैंने ले लिया है एक हंसिया, इसको बंगाली में बोटी भी बोलते हैं। और बोटी से अगर फ़िश को आप clean करते हैं तो बहुत अच्छे से clean होता है, क्योंकि आप जब मछली लेने जाते हैं मछली मार्केट में देखे हैं इस तरह से जो बोटी है बोटी से ही फ़िश को clean करते हैं। ऐसे आप चाकू से भी clean कर सकते हैं, बट बोटी से ज़्यादा ईजी पड़ता है। तो ये देखिए, जो फ़िश है ना, इस फ़िश में स्केल बहुत कम होता है और मतलब होता ही नहीं है, कम नहीं, बहुत होता ही नहीं है। इसका जो ऊपर वाला पोर्शन था वहाँ एक पतला सा फिन होता है और दोनों साइड, ये देखिए जो मैंने अभी दिखाया, दोनों साइड इस तरह से थोड़ा सा कांटा वाला फिन होता है, हल्का सा कांटा रहता है, बहुत ज़्यादा नहीं। दोनों साइड का इस तरह से फिन को काटना रहता है। और इसका जो मुंह है ना, मुंह के साइड इस तरह से एक दो एंटीना होता है और वो बहुत नाजुक होता है, बहुत इजीली काट जाता है। और मैंने थोड़ा सा लिया है बेसन, क्योंकि जो फिश है फिश का बॉडी स्लिप करता है, तो इसका स्लिपरी को जो कंट्रोल करने के लिए मैंने थोड़ा सा बेसन लिया है। जैसे ही हाथ स्लिप करता है ऐसे बेसन लगा के इसको clean करेंगे। और देखिए, और इसका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है ना, इसका जो हेड है, हेड के काफ़ी क्लोज होता है। तो इस तरह से मैं एक आ, मतलब पेट को काट के हल्का सा इसे काट लगा लूँगी। काट के इसका डाइजेस्टिव सिस्टम को इस तरह से भी निकाल सकते हैं और दूसरा एक जो माउथ पोर्शन है, माउथ से भी निकाल सकते हैं, वो मैं अभी आपके साथ शेयर करती हूँ। तो दोनों तरफ से आप इसका डाइजेस्टिव सिस्टम को निकाल सकते हैं। इस तरह से पेट काट के भी कर सकते हैं। ये एक्चुअली इस फिश में पेट काट के इतना नहीं होता है, ये बहुत सॉफ्ट वाला फिश होता है। जो हेड वाला पोर्शन है, हेड पोर्शन के बगल में जो कान होता है ना, कान साइड से थोड़ा सा प्रेस करने से इसका डाइजेस्टिव सिस्टम निकल जाता है। अभी मैं फिर काट के आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, इसका जो दोनों साइड है इसमें थोड़ा कांटा वाला फिन्स होता है, इसको मैं काट दूंगी पहले। और फिश को तो पहले से थोड़ा सा गीला कर लेने से ना फिश का जो स्केल है बहुत इजीली निकल जाता है। हालांकि इसमें कोई स्केल है नहीं। और इसके जो माउथ में दो एंटीना था उसको भी clean कर देंगे। और थोड़ा थोड़ा करके मैं हाथ में बेसन लगाऊंगी, जैसे स्लिप कर। देखिए जो कान है ना, कान के पास ऐसे हल्का सा उठा के और इस तरह से थोड़ा सा खींचेंगे। देखिए जैसे उठाए, उठा के इस तरह से खींचेंगे तो इसका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है, ये देखिए माउथ के साइड से ही निकल आता है, क्योंकि इसका डाइजेस्टिव सिस्टम ना काफ़ी क्लोज होता है हेड के। तो इस तरह से आप Pabda fish को घर में clean कर सकते हैं। और इसमें स्केल नहीं होता है, इसलिए इसको clean करना काफ़ी इजी है, ज़्यादा टफ नहीं है। दूसरा फिश में थोड़ा स्केल को clean करने में ज़्यादा टाइम लगता है। इस तरह से सारा फिश को मैं clean कर लूँगी। देखिए जो माउथ पोर्शन है, माउथ पोर्शन को पकड़ के थोड़ा सा खींचने से ना इसका डाइजेस्टिव सिस्टम निकल आता है बहुत ही इजीली। ये देखिए पूरा निकल आया।
बाकी फिश को मैं इस तरह से clean कर लूँगी सेम प्रोसेस से, इसलिए मैंने फास्ट फॉरवर्ड में दिखाया। अभी मैं आपको दिखाऊंगी मैं कैसे इसको clean कर सकती हूँ। मतलब काटने के बाद इसको तो clean करना पड़ेगा ना, तो clean करने में भी एक ट्रिक है जिसकी वजह से फिश एकदम clean हो जाएगा, हाइजीन हो जाएगा। सारा फिश कट करने के बाद अब मैं धोने के लिए आ गई हूँ। ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं ये video आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, क्योंकि फिश के ऊपर ना बहुत ज़्यादा स्लिपरी रहता है, तो ये जो स्लिप करता है ये कैसे हम कंट्रोल करेंगे। और इसका जो गंदगी होता है, फिश तो गंदा पानी में भी रह सकता है ना, तो इसके ऊपर बैक्टीरिया हो जाता है, ये सबको कैसे clean करेंगे, एकदम बैक्टीरिया फ्री कर लेंगे, तो ये भी आपके साथ मैं शेयर करूंगी। फिश को पाँच छः बार पानी से, फ्रेश पानी से बार बार clean करूंगी, जब तक ना इसका जो पानी है ये पानी एकदम ट्रांसपेरेंट नहीं हो रहा है। ये देखिए पानी अभी गंदा गंदा दिख रहा है। पाँच छः बार ऐसे clean करने के बाद पानी एकदम जब ट्रांसपेरेंट हो जाएगा तब it means fish एकदम clean हो गया है। क्योंकि मैंने इसमें थोड़ा सा बेसन लगाया था ना, तो बेसन की वजह से भी पानी थोड़ा सा गंदा ज़्यादा हो रहा है। तो बहुत अच्छे से इसको पहले clean कर लेंगे जब तक ना पानी ट्रांसपेरेंट हो जाए। पाँच छः बार clean करना है। पाँच छः बार धोने के बाद ना पानी ट्रांसपेरेंट हो जाता है। अब देखिए पानी एकदम अच्छे से ट्रांसपेरेंट हो गया है। इस टाइम हम इसमें ऐड करेंगे वन टेबल स्पून नमक। नमक डाल के और इस फिश को अच्छे से ऐसे मिलाते रहेंगे जब तक ना नमक अच्छे से मेल्ट हो जाए। नमक डालने से फिश का जो स्किन है ना एकदम चमक जाता है। हल्का सा जो ब्लैक ब्लैक दिख रहा है ना, आप खुद ही देखिएगा एकदम ये सफ़ेद होने लगता है, काला काला पानी निकल जाता है। और एक गंदा पानी में रहने की वजह से, या पानी में गंदा अगर नहीं भी हो फिर भी तो बैक्टीरिया पानी में होता ही है, बैक्टीरिया वगैरह जो इसका स्किन में ग्रो करने लगता है, ये सारे इसमें डैमेज हो जाता है नमक के वजह से, और स्किन एकदम चमकने लगता है, एकदम ट्रांसपेरेंट टाइप का कलर हो जाता है। ऐसे ये जो Pabda fish है देखने में सिल्वर कलर में हो जा है, और ये नमक से धोने के बाद ना और ज़्यादा कलर इसका खिल जाता है, एकदम चमक आ जाता है इसका स्किन में, और बैक्टीरिया वगैरह ये सारे किल हो जाता है। इसे नमक दे के इसको clean जरूर करें फिश को। कोई भी फिश को जब clean करते हैं तो नमक जरूर डालें। तो इसमें क्या है, फिश के स्किन में जो एक स्लिपरी टाइप का जो रहता है ना, वो भी एकदम clean हो जाता है। और फिश आप खुद ही देखिएगा, फिश का स्किन एकदम clean हो जाता है। पहले देखे थे कैसे, आप देखेंगे ना फिश का स्किन एकदम चमक गया है, ब्लैकिश वाला जो पोर्शन रहता है ना ये एकदम clean हो जाता है। ये देखिए कितना अच्छा से clean हो गया है।
इस तरह से आप भी अपने घर पे Pabda fish को clean कर सकते हैं। हमेशा छोटा जब फिश होता है दुकानदार clean करके नहीं देते हैं और कोई भी clean करते हैं तो उसका एक्स्ट्रा चार्ज भी लेते हैं। तो इस तरह से आप अपने घर पे clean कर सकते हैं, बहुत ईजिली ये clean कर सकते हैं। इस तरह जो हंसिया है ये कोई भी लोहे का दुकान में आजकल मिल जाता है हर जगह में। मैं तो जमशेदपुर में रहती हूँ, यहाँ पर भी मिलता है। बंगाल में ये ज़्यादा मिलता है, लेकिन हर जगह में आजकल हर जगह में अवेलेबल है। तो इस तरह से आप अगर चाहे तो clean कर सकते हैं। और फिश मेरा एकदम ऑलरेडी clean हो चुका है। आफ्टर क्लीनिंग मैं आपको दिखाती हूँ कितना अच्छा से clean हो चुका है। ये देखिए फिश बहुत अच्छे से clean हो गया है। आई होप गाइस मेरा ये छोटा सा क्लीनिंग प्रोसेस आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको मेरा ये video अच्छा लगा तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए। हम फिर मिलेंगे और एक न्यू इंटरेस्टिंग video के साथ, तब तक के लिए बाय बाय। अगर आप इस तरह से क्लीनिंग देखना चाहते हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए, मैं और भी cleaning fish cleaning कैसे करते हैं वो मैं दिखाऊंगी।